बहुत अजीब सी बात है कि शिक्षा मंत्री हैं और हम इनसे केमिस्ट्री का सवाल पूछते हैं और ये हिस्ट्री का जवाब देते हैं क्योंकि यह कैमिस्ट्री का सवाल इसलिए नहीं उसका जवाब दे सकते क्योंकि 60% दिल्ली सरकार के स्कूल में साइन्स नहीं पढ़ाई जाती है इसलिए शिक्षा मंत्री से जब भी पूछो कि 2% से 12% क्यों किया तो वो जवाब देते हैं कि हमारे घर में आज अपना डोग को बच्चा हो गया कुत्ते को बच्चा प्रादा हो गया कमेटी ने एक रिकमेंडेशन करी कि अवार्डिंग ओफ माल प्रेक्टिस लाइक ब्रांड पुशिंग कि आप कोई परचार नहीं कर सकते कि शराब ज़्यादा के बगर आपने छूट दे दी कि एक पेटी के बदले में एक पेटी फ्री दीजे पूरे दिल्ली में नहीं पूरे देश में ये परचार था कि दिल्ली में एक पेटी के साथ में एक पेटी फ्री मिल रही है और दिल्ली से भार से लोग आकर दिल्ली से खरीद रहे थे फिर ये कमेटी की रिपोर्ट में कहा कि non-confirming areas जैसे की गाव हैं, जैसे की colonies हैं जहाँ पर कोई commercial market नहीं है जहाँ पर कोई DDA की, कोई MCD की market नहीं है वहाँ पर नहीं खुल सकती दुकाने मगर इन्होंने जब auction किया जोन्स का तो इन्होंने non-confirming area को भी बेच दिया जो wholesaler होगा, वो manufacturer नहीं हो सकता जो manufacturer होगा, वो retailer नहीं हो सकता जो retailer होगा, वो manufacturer नहीं हो सकता मगर दो company की मैं यहाँ पर अपना जिकर करना चाहता हूँ एक है महादेव वो तीनों ही है जो की मिसिस चड़ा चलाते है उसके बाद में एक है बड़ी पंजाब तो इस दो company ऐसी हैं जो तीनों का काम करती है यह शराब बनाती भी है इनके पास में L1 का license भी है और इनके पास में दिल्ली में जोन्स भी है इस बाद का मनी सिसोदिया उत्तर दे दे कि आपको 3500 करोड रुपे का Loss हुआ है या नहीं हुआ है रेवन्यू में और 3000 करोड रुपे का Excise में Loss हुआ है या नहीं हुआ है इस बाद का जवाब दे दे और जो 6.5.5 करोड रुपे सरकार को Loss होता है देखे यह अपने आप में एक बहुत बड़ा क्राइम है कि सरकार जिस पॉलिसी में उसको 6.500 करोड रुपया ज्यादा मिल रहे हैं अगर सरकार एक नई पॉलिसी लेकर आती है और उसमें ऐसे चेंजिस करती है कि जिसमें सरकार को 6.500 करोड रुपया कम आता है तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा क्राइम है तो वो साड़े छे हजार करोड रुपया कहां जाता है कमेटी ने एक रिकमेंडेशन करी कि अवर्डिंग ओफ माल प्रेक्टिस लाइक ब्रांड पुशेंग कि आप कोई परचार नहीं कर सकते कि शराब ज़्यादा के बगर आपने छूट दे दी कि एक पेटी के बदले में एक पेटी फ्री दीजे पूरे दिल्ली में नहीं पूरे देश में ये परचार था कि दिल्ली में एक पेटी के साथ में एक पेटी फ्री मिल रही है और दिल्ली से भार से लोग आकर दिल्ली से खरीद रहे थे तो उस चीज़ का परचार यह according to committee report यह नहीं कर सकते थे एक इनोंने जो committee की recommendation थी कि whole sale operation under one government entity इस बात को note कीजेगा बहुत है इंपॉर्टेंट है कि whole sale operation under one government entity the model to be followed should be similar to the one as followed in the state of Karnataka where KSBCL Karnataka State Beverage Corporation Limited तो Karnataka में जो वहाँ पर model चल रहा था कि जो whole sale है whole sale का जो काम है वो सरकार को ही करना चाहिए जो हम बार-बार एक आरोप लगाते हैं जिसका हम आदमी party अभी तक कोई जवाब नहीं दे पाई ना उनके पास में जवाब है कि जो L1 का commission इनोंने L1 मतलब है हो whole sale L1 का commission इनोंने 2% से 12% क्यों किया इसका कभी ये लोग जवाब नहीं देता है तो committee ने कहा कि जैसे करनाटक में होता है कि वहाँ पर सरकार ही whole sale का काम करती है तो यहाँ पर भी सरकार whole sale का काम करे ताकि हम उसको control कर सके और सरकार को मुनाफ़ा आए फिर ये committee की report में कहा कि non confirming areas जैसे की गाव हैं जैसे की colonies हैं जहाँ पर कोई commercial market नहीं है जहाँ पर कोई DDA की कोई MCD की market नहीं है वहाँ पर नहीं खुल सकती दुकाने मगर इन्होंने जब auction किया जोन्स का तो इन्होंने non confirming area को भी बेच दिया उसके बाद में committee कहती है कि only individual can apply for license यानि कि इनका target था कि 800 दुकान खोलेंगे तो 800 लोगों को एक एक दुकान एक एक आदमी को देंगे कभी committee ने नहीं कहा कि आप पूरा cartel बनाकर एक एक आदमी को सो सो दुकान दे दीजिए एक एक आदमी को दो दो जोन दे दीजिए कभी committee ने ऐसा नहीं कहा उसके बाद मैं committee ने जो भी सुधाशु जी ने जिसका जिक्र किया no manufacturer or wholesale license holder is allowed to bid for journalize की जो wholesaler होगा वो manufacturer नहीं हो सकता, जो manufacturer होगा वो retailer नहीं हो सकता, जो retailer होगा वो 62 HR होगा वो manufacturer नहीं हो सकता मगर दो कम्पनियों की में हाँ पर अपना जिक्र करना चाहता हूं, एक है महादेव, वो तीनों ही है, जो की मिसिस चड़ा चलाते हैं, उसके बाद में एक है बड़ी पंजाब, तो दो कम्पनिय ऐसी हैं, जो तीनों का काम करती हैं, यह शराब बनाती भी है, इनके पास में L 1 का लाइसेंस भी है, और इनके पास में दिल्ली में जोन्स भी हैं, फिर एक है महादेव, एक है बड़ी पंजाब, फिर इसमें एक इंपोर्टेंट पॉइंट है कि इव दा एप्लिकेंट ड़स नोट एक्सप्ट दा लाइसेंस, आफ्टर विनिंग दा बिड्ड विदिन दा स्टिपुलिटिट टाइम फ्रेम, एमडी अमाउंट शेल स्टेंड फोर्फिटेड, जो इन्होंने एक सो चवालिस करोड रुपया वापस कर दिया लोगों का, ये बोलके कि कोविड चल रहा था, किसी छोटे वेपारियों का एक रुपया नहीं वापस किया, मगर एक स 244 करोड रुपय शराब माफ़ी का माफ़ कर दिया, जो पॉलिसी कहती है कि किसी को भी माफ नहीं किया जाना चाहिए, तो मैं इनसे सवाल पूछता हूं कि आपने ये पैसा क्यों वापस किया, जी, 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 ये सारा पैसा, जो कंपनिया जिन्होंने बिट की थी, और जिन इनको बिड में जोन मिल गए थे, जब वो नीचे से जाकर नोसी नहीं लेके आए, तो उनको पैसा वापस कर दिया गया, देश में दिल्ली में एक ऐसा ही राज्य है दिल्ली, जहां पर शराब मंत्री भी वही है जो शिक्षा मंत्री है, तो एक तरफ शिक्षा की बात करते हैं और दूसरी तरफ ये बच्चों की उमर को घटा देते हैं, उनको छूट देते हैं कॉलेज के बच्चों को कि आप जाके शराब पीजिए, हम बहुत अजीब सी बात है कि शिक्षा मंत्री हैं और हम इनसे कैमिस्ट्री का सवाल पूछते हैं और ये हिस्ट्री का जवाब दे सकते हैं क्योंकि 60% दिल्ली सरकार के स्कूल में साइंस नहीं पढ़ाई जाती है, इसलिए शिक्षा मंत्री से जब भी पूछो कि 2% से 12% क्यों किया, तो वो जवाब देते हैं कि हमारे घर में आज अपना डॉक को बच्चा हो गया, कुत्ते को बच्चा कुछते हैं कि आपने क्रेडिट नोट 18 करोड रुपे का एक-एक, तो जो 2% से 12% की कमिशन कैसे ट्रांसफर होती थी, कि क्रेडिट नोट ये देते थे, आप सभी कभी दुकान पर जाते होंगे, कोई जूता खरीदते होंगे, आपको जूता पसंद नहीं आता होगा, तो जब आप उसको वापस कराने जाते हैं, तो आपको क्रेडिट नोट दे देते हैं, कि ये एक साल तक वैलिड रहेगा, इसके बदले में कभी भी जूता ले लेना, या कभी भी उतने अमांट का कोई भी चीज ले लेना, तो ये रिटेलर्स को जो L1 होते थे, वो सारे रिट सेलर्स को क्रेडिट नोट इशू करते थे, और वो क्रेडिट नोट के बदले में उनसे कैश लेकर वो आमादमी पार्टी को ट्रांसफर किया करते थे, तो ये इनका सारा अपना मॉडल्स ऑपरेंडी था, ना ये क्रेडिट नोट का जवाब दे सकते हैं, और ना ये 2% से 12 का जवाब देते हैं, ये सीधा पहुंच जाते हैं कि केश्रिवाल तो बर्धान मंतरी के उम्मीदवार हैं, तो एक कोई गाउ में अपना हड़ी सा पहलवान था, तो एक हमारे देश में गामा पहलवान हुए बहुत, जो है, उनको रुस्त में हिंद भी बोलते थे, तो ए तो ना गामा पहलवान ने उससे लड़ना था, और जब अगर कभी वो आभी जाता, तो उसका हड़ी पहलवान का क्या होता, तो भाग जाता, तो ऐसे ही ये खुदी चार लोग, कहीं पर भी जाके चैनल पर या किसी दूसरे राज्ये में जाकर, खुदी एक दूसरे की पी इसका भी जवाब उनके पास नहीं होगा, कि आपने मनी सिसोदिया को बार-बार ये कहते सुना होगा, कि हमारी दुकाने जादा नहीं खुली, इसलिए जो हमारा रेविन्यू है वो कम आया, अब आप ये जो मैं आपको फिगर दे रहा हूं, इसके बारे में ज़रा सुन ल जिजे, कि 2020 और 2021 में, अगर मैं 19 और 20 की बात करूं, तो दिल्ली में 10,000 करोड की शराब विकी, 2019 और 2020 में, 2020 और 2021 में दिल्ली में 7,860 करोड की शराब विकी, और जब ये पॉलिसी आई, तो केवल साथ महीने के अंदर में जो दिल्ली में शराब विकी है, वो अमाउंट है 10,000 करोड रुपया, तो जो पुरानी पॉलिसी में, एक साल में 10,000, 7,800 करोड की शराब एक साल में विकती थी, इन्होंने साथ महीने में 10,000 करोड की शराब साथ महीने में, तो ये ये बात को नहीं कह सकते कि हमारी दुकाने कम खुली हैं, इसलिए हमारी शराब जो है कम बिकी हैं, इनकी शराब डेड़ गुना जादा बिकी हैं, और एक्साइज की डूटी इन्हों ने कर दी वन परसंट, अब मैं आपको एक्साइज के उपर में भी आपको उनसे सवाल पुछना चाहिए, कि 19-20 में आपको एक्साइज डूटी 4200 करोड रुपया सरकार को मिली, 20-21 में एक्साइज आपको 3300 करोड रुपया मिला, मगर जब आप नई पॉलिसी लेके आए, तो केवल 158 करोड रुपया एक्साइज मिला, एक्साइज 158 करोड रुपया, यानि कि एक्साइज में भी लॉस है, और आपके रेवन्यू में भी लॉस है, तो मैं मनी सिसोदिय जी से पूछना चाहता हूँ कि आप इस बात का जवाब दें कि आपकी सरकार को एक्साइज में 3000 करोड का लॉस हुआ है, और आपके revenue में 3500 करोड का loss हुआ है, ये सरकारी loss है ये आपको हुआ है या नहीं हुआ है, इस बात का जवाब दे दे, ये तो सारे data होंगे excise के पास में, excise विभाग के पास में, आपके पास में तो सरकार को पिछले साल की तुलना से excise में कितना loss हुआ है और आपको revenue में कितना loss हुआ है, इस बात का मनी सिसोदिया उत्तर दे दे कि आपको 3500 करोड रुपे का loss हुआ है या नहीं हुआ है revenue में और 3000 करोड रुपे का excise में loss हुआ है या नहीं हुआ है, इस बात का जवाब दे दे और जो 6500 करोड रुपया सरकार को loss होता है देखें यह अपने आप में बहुत बड़ा crime है कि सरकार जिस policy में उसको 6500 करोड रुपया ज़्यादा मिल रहे हैं अगर सरकार एक नई policy लेकर आती है और उसमें ऐसे changes करती है कि जिसमें सरकार को 6500 करोड रुपया कम आता है तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा क्राइम है तो वो साड़े छे हजार करूर रुपया कहां जाता है जो सरकार को लॉस हो रहा है क्योंकि शराब तो ज़्यादा बिक्री है शराब कम नहीं बिक्री मगर सरकार को जितना रेवेन्यू आना चाहिए जितना पैसा आना चाहिए तो वो पैसा कहां जा रहा है इस बात का जवाब दे तो ये कई ऐसे बिंदू है जिन से जब आप उनसे कैमिस्ट्री का सवाल पूछेंगे तो आपको हिस्ट्री बताएंगे तो इसी लिए यह हाले कि जो है इनके बच्चे ये बार-बार अपने स्कूल में जाकर बोलते हैं कि आप पेपर में कुछ भी लिख कर आ जाना उसको खाली मत छोड़ना ऐसे भी हमने वीडियो देखे कि कुछ भी कोई कहांई लिख के आ जाना पिच्चर की शोले पिच्चर की कहानी लिखके आजाना खाली मद छोड़के आना आपको पास कर देंगे तो वैसे ही ये दिल्ली की जनता को देश की जनता को गुम्रा कर रहे हैं बहुत-बहुत धनेवादे दिल्ली की आपकारी नीती पर कट्टर इमानदारी की कुछ कारगुजारी पर हम आपका ध्यान आक्रष्ट करना जाते हैं दिल्ली की एक्साइस पालिसी थी एक नीतीकत निर्णे था मैं पहले उसकी चार लाईने अंग्रेजी में आपके सामने बोलता हूँ उससे आपको इसपष्ट हो जाएगा कि इस नीती का मंतब भी क्या था देली एक्साइस पौलिसी एग्साइस पॉलिसी थी एग्सेशार और रिटेल लाइसनसी there is a possibility of formation of syndicate leading to overcharging, brand influencing and pushing by entry into arrangement with certain brands at the cost of the exclusion of others. Also, the L1 licensee cannot own any of the retail events, either directly or through any sister concern. For this purpose, sister concern oblique related entities shall mean that the entities should not have common proprietors, common partners or directors or majority ownership, that is 51% of the proprietorship or the partnership of the company. They shall not lie with the same person in all the entities. The entities shall not have holding, subsidiary, relationship or not subsidiary of the same holding company. विशे निवीन कहने का तात्पर ये हैं कि आपकारी नीतिक्या सबसे बड़ा नीतिकत विशे ये था, कि उत्पादक, वितरक एक समान नहीं होने चाहिए, क्योंकि इससे यहां संभावना रहती है कि वो बाजार में अपना एकाधी पत्य बनाकर आगे जाकर मन्चाहे तरीके से दामों को प्रभावित कर सकते हैं. और जब ये कहा गया कि producer, retailer and distributor यानि कि उत्पादक, वितरक अगर एक नहीं होने चाहिए तो वो कंपनिया किसी भी प्रकार से एक दूसरे से सबद्द नहीं होनी चाहिए. और संबद्दता की विधिवत परिवाशा भी की गई है. अर्थाथ एक दूसरे के common director नहीं होने चाहिए. एक दूसरे की share holding नहीं होनी चाहिए. व्यक्ति भी एक दूसरे में common नहीं होने चाहिए. और किसी भी एक कंपनी की दूसरी कंपनी में majority ownership नहीं होनी चाहिए. यानि प्रत्यक्ष या परोक्ष यहां तक की दूसरे या तीसरे टियर से भी परोक्ष रूप से आप प्रकारांतर से भी उत्पादन और वितरण को एक साथ नियंत्रित नहीं कर सकते हैं. परन्तु अब यह प्रश्नाता है यह हम नहीं पूछ रहे हैं. एक्साइस डिपार्टमेंट ने नोटिस देकर पूछा 25 अक्टूबर 2021 आज 10 महीने हो चुके हैं. उन्होंने कंपनी का नाम लिया कि Yenrich has applied for L1 distributor license using the credential of a liquor manufacturing company, Enrica Enterprise, having its distillery at Chennai. MUSIC, ocar L1 Distribution license despite being related to Magunta, Agro and Pixy which have one retail zone licensing for जोन नमबर 4, 23 and 22 with a malicious intent for forming a cartel. अब बदाइए, one company is manufacturer, it is also a partner in the distributor और तीन जोन्स का distribution उसको मिल जाता है. अब इसमें किसी प्रकार का कोई किन्तु परंतु का की संभावना नहीं रह जाती है कि जो नीती तेक ही गई थी. पारदर्शिता को लाने के लिए वो पूरी तरीके से प्रभावित दिखाई पड़ती है. दूसरा एक उधारण है, इंडो इस्पृट बेवरिजी इस प्राइवेट लिमिटेड है, इंडो इस्पृट डिस्टिबूशन प्राइवेट लिमिटेड है, यहाँ पर भी वही कंपनी उत्पादक है और वही शेयर होल्डर है. मैं उसमें बहुत डिटेल्स में नहीं जा रहा हूँ, आप चाहें तो जाके चेक कर सकते हैं. और यह भारतिय जनता पार्टी का आरोप नहीं है. यह एक तथ्य है जो आपकारी विभाग ने दस महीने पहले दिल्ली सरकार से पूछा, तो अब दिल्ली सरकार यह कह के बचाओ नहीं कर सकती कि हमारी जानकारी में नहीं था, हम जाच कराएंगे, इस से बिल्कुल साफ हो जाता है कि इन लोगों ने आपकारी नीती में जानकारी में आने के बाद पूरी तरीके से उद्देश के साथ बात की है, इसलिए हम उनसे कहना चाहेंगे कि जवाब हमें आपकारी पे चाहिए, ना इमांदारी की बात करिए, ना बिरादरी की बात करिए, दिल्ली की जनता ये जानना चाहती है, कि आप आपकारी की बात करिए, और जब एक्साइज डिपार्टमेंट ने आपको इस प्रकार का नोटिस दिया, तो आपने संबंदित कारवाई क्यों नहीं की क्योंकि यह notice तत्यों के आधार के उपर है जिसमें जो policy मैंने आपको बताई उसको सीधे सीधे तरीके से ध्वस्त किया गया है तो मैं सिर्व यह कहना चाहूंगा exercise policy तो यह कहती है कि manufacture, distributor and retailer एक नहीं होना चाहिए परन्तु यहां यह मित्या भ्रम और जूट के manufacturer भी यहीं है distributor भी यहीं है और retailer भी वहीं है और उसके बाद पूरी निरलजता के साथ जनता के सामने आकर यहां दावा करने वाले कि सबसे बड़े इमांदार वो है इस असत्य के perpetrator भी वही है देखे इस विशय पे जाच जाच agency करेगी परन्तु यदि उनका इस विशय से कोई लेना देना नहीं है तो हमारे प्रदेश अध्यक्ष संजेब अंडी जी को उन्होंने गरिफतार क्यों किया है क्या एक सांसद भी है वो उन्हें लोकतांत्रिक ढंग से अपने विशय के उपर प्रदर्शन करने या सत्याग्रह करने या किसी भी प्रकार के राज्यतिक प्रदर्शन करने का अधिकार नहीं है तो ये कहीं न कहीं दर्शाता है कि उनके मन में एक राजनेतिक पूर्वाग्रे है और जिस प्रकार के आरोप है उनके बारे में एजेंसी सक्षम है ये तथ्य की गहराई तक पहुँचने के लिए देखिए ये आरोप इसमें आपको किसी प्रकार की कोई नयापन नजर आता ह मैं पूछना चाहता हूँ जो लोग हम पे आरोप लगा रहे हैं 2014 से पहले जब हम सरकार में नहीं थे तब जाज एजन्सियों के घेरे में कौन था हमारे नेता थे या उनके नेता थे Commonwealth हो कोईला घोटाला हो CWG हो समाजवादी पार्टी के नेता मुलाइम सिंग जी लालू प्रसाद यादो जी DMK के नेता तब भी वही थे जाँच के घेरे में तो आज यहां आरोप बिल्कुल निराधार है तब भी हमारा कोई नेता जाँच के घेरे में नहीं था कारण यह है कि भरष्टाचार उन लोगों का नैसरगिक चरित्र है सत्ता में रहे तो भी विपक्ष में रहे तो भी हम पारदर्शिता इमानदारी के साथ कारे करते हैं सत्ता में रहे तो भी विपक्ष में रहे तो देखिए मैं कहना चाहूँगा आबकारी पर जवाब दीजिए इधर उधर भागने का प्रयास मत करिए वो इमानदारी से लेके विरादरी तक हर प्रकार की बात का जवाब देंगे पर आबकारी पर अपनी बदकारी का जवाब नहीं देंगे हमें जवाब उनसे exercise policy पर चाहिए मैंने आज एक अपना वीडियो ट्वीट किया है अगर आप उसको देखें कि ये खुदी अपने लोगों को पंजाब से बुलाकर बॉर्डर के पास खड़ा कराके उनको सिम कार्ट देकर और फोन करवाते थे और उसको वो बोलते थे कि हमको ऐसी offer आ रही है तो जराब जो उनीक आमान में पार्टी का कारे करता था वही ये सारी बाते बता है वैसे तो उनका एक ML खुद आरोप लगा चुका है कि 20 करोड उपर टिकट के लिए मांगे जा रहे था हमारा आरोप नहीं है उनकी पार्टी के सिटिंग ML नहीं आरोप लगा इसलिए मगर हम उसमें नहीं जाना चाहते हमारा विशह यह आपकारी पे जवाब चाहिए इधर उधर की किसी बात के उपर कोई बात नहीं और जो प्रश्ण उठाएं है अभी प्रवेश जी ने हम लोंने टेक्निकल है पोलिटिकल नहीं है टेक्निकल का जवाब टेक्निकल चाहिए 2014 का उलेक यह न यह बताईए उनकी कहीं कितनी बातों बिक्चेंग क्या जा सकता है मैं राजनीत में कभी नहीं आऊंगा कट्टरता के साथ कहा था सारी संसच चोर है कटरता के साथ कहा था कॉंग्रेस पार्टी का समार्थन नहीं लूँगा कटरता के साथ कहा था शीला दिक्षी जी को बहिमान कटरता के साथ कहा था उन्चास दिन के बाद कहा था गलती हो गई कटरता के साथ कहा था बंगला नहीं लूँगा कटरता के साथ कहा था सुरक्षा नहीं लूँगा कटरता के साथ कहा था तो एक कहावत है न कही न जाए का कही है उनकी कही बातों के उपर क्या कहा जाए इसलिए उनकी बात की विश्वसनियता ही नहीं है कि उनकी बात का कोई तथ्यात्मक जवाब हो सकते हैं धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद भी जब CVI अपनी जांच करेगी और जब वहां से लोगों को बुलाया जाएगा तब जो मैंने आरोप लगाये तो बाते सारे अपने साबित हो जाएगे अब तो CVI बताएंगे अब